क्या आज भी सदन रहेगा हंगामेदार? कई मुद्दों को लेकर नीतीश सरकार को घेरने की तैयारी में है विपक्ष। नमस्कार, news4nation देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ साक्षी झा। बिहार विधानसभा का शीतकालीन सत्र चल रहा है और आज सत्र का चौथा दिन है। हमने आपको लगातार खबरें दिखाई कि किस तरीके से सदन के अंदर हंगामा नजर आया और Tejashwi Yadav और नीतीश सरकार आमने सामने नजर आए। कई मुद्दों को लेकर विपक्ष ने नीतीश सरकार को घेरा। तो चलिए आज हम आपको बताएंगे कि चौथे दिन सदन के अंदर विपक्ष किन मुद्दों को लेकर सरकार को घेर सकती है। बता दें कि बिहार विधानसभा के शीतकालीन सत्र के चौथे दिन भी सदन की कार्रवाई के हंगामेदार होने के आसार हैं। ऐसे लगातार सदन में प्रश्नकाल इस बार चल रहा है और ये लंबे समय बाद हो रहा है। एक तरफ जहां मुख्यमंत्री nitish kumar, तो दूसरी तरफ नेता प्रतिपक्ष Tejashwi Yadav भी प्रश्नकाल के दौरान सदन में मौजूद रह रहे हैं। दोनों के बीच इशारों में संवाद भी हो रहा है और इसको लेकर सियासी चर्चा भी हो रही है। आज भी कई विभागों के प्रश्न पूछे जाएंगे, साथ ही द्वितीय अनुपूरक बजट पर भी चर्चा होगी और सरकार चर्चा के बाद उसे पास कराएगी। बताते चले कि आज प्रश्नकाल में सत्ता पक्ष और विपक्ष के सदस्य कई विभागों के प्रश्न पूछेंगे। प्रश्न पूछने में सत्ता पक्ष के सदस्य भी पीछे नहीं है। यहाँ तक कि सत्ता पक्ष के विधायक ही मंत्रियों की ज्यादा मुश्किल बढ़ा रहे हैं। आज कृषि विभाग, राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग, पशु एवं मत्स्य संसाधन विभाग, पीएचडी विभाग, खाद्य एवं उपभोक्ता संरक्षण विभाग, नगर विकास और आवास विभाग और सहकारिता विभाग से संबंधित प्रश्न सदस्य पूछेंगे और विभाग के मंत्री इसका जवाब देंगे। उसके बाद शून्यकाल भी होगा, जिसमें सदस्य उन विषयों को सरकार के संज्ञान में लाएंगे। उसके बाद ध्यानाकर्षण होगा, जिसमें सरकार की तरफ से सदस्यों के प्रश्नों का विस्तृत उत्तर दिया जाएगा। बता दें कि आज भी दो ध्यानाकर्षण प्रश्न सूचीबद्ध हैं। वहीं दूसरे हाफ में वित्तीय वर्ष 2024-25 के द्वितीय अनुपूरक बजट पर चर्चा होगी और चर्चा के बाद उसे सरकार पास कराएगी। बताते चले कि शीतकालीन सत्र के पहले दिन 25 नवंबर को उप मुख्यमंत्री सह वित्त मंत्री सम्राट चौधरी की ओर से 2024-25 के लिए 32,506 करोड़ का द्वितीय अनुपूरक बजट सदन में पेश किया गया था। वहीं अनुपूरक बजट में सामाजिक सुरक्षा पेंशन के लिए 1,114 करोड़ और 7 निश्चय 2 के तहत छात्रों के प्रोत्साहन के लिए 1,071 करोड़ रुपए, सड़क और पुल के निर्माण के लिए 1,063 करोड़ रुपए का प्रावधान किया गया है। वहीं स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड स्कीम के लिए 500 करोड़ रुपए बजट में रखा गया है। इसके अलावा मुख्यमंत्री की यात्रा के दौरान महिला संवाद कार्यक्रम के लिए भी 225 करोड़ रुपए का प्रावधान किया गया है। दूसरे हाफ में इस पर चर्चा होगी। वहीं विपक्ष का क्या रुख होगा, ये देखने वाली बात होगी। आपको बता दें कि बिहार विधानमंडल का शीतकालीन सत्र 5 दिनों का इस बार चलेगा। विपक्ष की ओर से वक्फ बोर्ड संशोधन विधेयक, स्मार्ट मीटर और 65% आरक्षण को लेकर लगातार नीतीश सरकार को कटघरे में करने की कोशिश की जा रही है। वहीं सदन के बाहर और सदन के अंदर विपक्ष की तरफ से लगातार हंगामा भी किया जा रहा है, कार्य स्थगन भी दिया जा रहा है। साथ ही सरकार द्वारा नोटिस नहीं लेने पर विपक्ष सदन का विपक्षी सदस्य बहिष्कार भी कर रहे हैं। ऐसे में आज भी विपक्ष की ओर से सरकार को घेरने की तैयारी है। तो देखिए, आज शीतकालीन सत्र का चौथा दिन है और आज भी सदन की कार्रवाई जो है वो हंगामेदार नजर आ सकती है और ऐसे लगातार सदन में प्रश्नकाल इस बार चल रहा है और ये लंबे समय बाद हो रहा है। एक तरफ जहां मुख्यमंत्री nitish kumar तो दूसरी तरफ नेता प्रतिपक्ष tejashwi yadav भी प्रश्नकाल के दौरान सदन में मौजूद रह रहे हैं। दोनों के बीच इशारों में संवाद भी हो रहा है और इसको लेकर अब खूब सियासी चर्चा भी हो रही है। आज भी कई विभागों के प्रश्न पूछे जाएंगे, साथ ही द्वितीय अनुपूरक बजट पर भी चर्चा होगी और सरकार चर्चा के बाद उसे पास कराएगी। शीतकालीन सत्र के चौथे दिन भी विपक्ष पूरी तैयारी में है कि सरकार को कई मुद्दों पर किस तरह से घेरना है, चाहे वो सदन के अंदर हो या फिर सदन के बाहर। आपको बता दें, इसी के साथ ही आज अनुपूरक बजट जो है वो भी पेश किया जाएगा और इसी के साथ आज हो सकता है कि बजट पास भी किया जाए। फिलहाल के लिए इस खबर में बस इतना ही। आप देखते रहे news4nation।